हेलो दोस्तों, आज हम कवर करेंगे इंडियन टी ट्वेंटी लीग का मैच नंबर नम्मा जो खेला जाएगा राजस्थान रॉयल और दिल्ली कैपिटल का बीच है। राजस्थान रॉयल और दिल्ली कैपिटल का बीच जो मुकाबला होगा वो कैसा मुकाबला होगा और कौन सा टीम जीतेगा और कौन सा टीम हारेगा, स्ट्रॉन्ग कौन सा टीम है और कमज़ोर कौन सा टीम है, साथ ही साथ ये मैच कितने बजे होगा। ये मैच इंडियन समय अनुसार साढ़े सात बजे खेला जाएगा कल शाम को समय। कल शाम को खेले जाने वाले मैच में कौन सा टीम जीत सकता है और कौन सा टीम हार सकता है, साथ ही साथ डर्म कार्ड यूनिक प्लेयर के रूप में कौन सा होगा और कौन सा बैट्समैन है जिनका सिलेक्शन परसेंट काफ़ी हाई है, लेकिन उसे लोग अपनी टीम में लेकर जाएगा लेकिन वो फ्लॉप्स होने का संभावना है। और यूनिक के कैप्टन और वाइस कैप्टन कौन रहेगा, सेफ कैप्टन और वाइस कैप्टन कौन रहेगा और जिनका लाइनअप में नाम शामिल है और वो कितने नंबर में बैटिंग ऑर्डर करेगा, ये भी बताएंगे। देखिए यहाँ पर अगले मैच में जॉस बटलर, क्या जॉस बटलर कल की तरह आज भी फ्लॉप्स होगा? क्या संजू सैमसन जो है कल की तरह आज भी अच्छे हिटिंग करेगा? अब बात कर लेते हैं ऋषभ पंत, क्या ऋषभ पंत अच्छे खासा पॉइंट देगा या फ्लॉप्स होगा? उसके बाद रन अच्छे खासे देगा या नहीं, ये भी बताएंगे। और नीचे आएंगे, यहाँ पर विकेट कीपर सेक्शन में लगभग पाँच विकेट कीपर का लाइनअप में नाम शामिल है। ज़्यादातर विकेट कीपर उभर कर आया है, पाँच जो है पाँचों का पाँचों, और एक है यहाँ पर डर्म कार्ड जिसे बैक आउट प्लेयर बोलते हैं। बैक आउट प्लेयर में से अपने टीम में किसे रखना है, और कुल मिलाकर तीन यूनिक बताऊंगा, तीन यूनिक प्लेयर बताऊंगा, दो बैकअप प्लेयर बताऊंगा और कुल मिलाकर पांच प्लेयर बताऊंगा जो आपके टीम में होना बहुत ज़रूरी है। और मैं क्योंकि टॉस होने के बाद बहुत से प्लेयर जो होता है और जिनका लाइनअप में नाम भी शामिल होता है तो वो नहीं खेलता है, और जिनका लाइनअप में नाम भी शामिल नहीं होता है उनको खेलने का मौका मिल जाता है। इसलिए देखिए जॉस बटलर, जॉस बटलर जो है राजस्थान रॉयल्स की तरफ से ओपनर बैट्समैन है, लेकिन रिसेंट के साथ मुकाबले के तुलना किया जाए तो सातों में खास प्रदर्शन नहीं किया है, लेकिन अच्छे खासे प्रदर्शन कर रहा था। और इसका टैलेंट की बात करें तो वेन्यू पर भी रिकॉर्ड अच्छे हैं, हेड टू हेड रिकॉर्ड भी अच्छे हैं, अच्छे खासे प्रदर्शन करेगा, सिलेक्शन परसेंट काफ़ी हाई हो गया। दूसरा में संजू सैमसन जो कि अगले मैच में तीन नंबर में बैटिंग ऑर्डर आया है, तीन नंबर में आने के बावजूद भी ये अच्छे खासे प्रदर्शन किया है और कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के भूमिका निभाए हैं। बात कर लेते हैं दिल्ली की तरफ से ऋषभ पंत के बारे में भाई, ऋषभ पंत एक अनुभवी और टैलेंटेड बंदे हैं और इस ग्राउंड पर कैसा परफॉर्म करेगा, रिसेंट के मैच में क्या रहेगा ये भी बताएंगे। तब चौथा में आ जाएगा लाइनअप में जिनका नाम शामिल है उनके बारे में बता देते हैं और यूनिक प्लेयर के बारे में बताऊंगा जिन्हें लाइनअप में नाम शामिल नहीं है लेकिन चांस है उन्हें खेलने का, ताकि टॉस होने के बाद आप अपने टीम क्रिएट करने बाद उस यूनिक प्लेयर को आप लोग अच्छे तरह से ट्राई कर सकते हैं, अच्छे तरह से टीम बना सकते हैं। अब ऊपर आते हैं शाई होप। शाई होप एक एप्रन, ये सात जो है छः विकेट कीपर, छः विकेट कीपर का लाइनअप में नाम शामिल है। छः विकेट कीपर में से आप लोग को छः को तो अपनी टीम में तो शामिल नहीं कर पाओगे। छः में से आप लोग चार, दो, एक या तीन को शामिल कर पाओगे। तो किसे करना है, क्यों करना है, ये भी बताएंगे। लेकिन जिनका लाइनअप में नाम शामिल है और जिनका खेलने का चांस है, पहले मैं उसके बारे में बता देते हैं। आप लोग को लगता है कि आज संजू सैमसन कैप्टन और वाइस कैप्टन के पारी निभाएगा, तो आप गलत हैं। अब यहाँ पर बैट्समैन सेक्शन में बात कर लेते हैं। बैट्समैन सेक्शन में आने से पहले आप लोग को Pitch Report बता देते हैं। जो Pitch Report यहाँ पर है, यहाँ पर बैटिंग पिच है और गुड पर स्पिनर है। यहाँ पर एवरेज स्कोर की बात करें तो 180 है। और यहाँ पर देखिए वेन्यू खेला जाएगा Sawai Mansingh Stadium Jaipur में। अभी तक जयपुर का रिकॉर्ड के दृष्टि से देखा जाए तो कौन सा प्लेयर अच्छे खासे परफॉर्म कर सकता है, क्योंकि आप भी जानते हैं ग्राउंड किसी किसी ग्राउंड पर प्लेयर परफॉर्म नहीं करता है, चाहे उनका रिकॉर्ड जितना भी अच्छा हो। और कुछ प्लेयर ऐसा होते हैं जो हर ग्राउंड में अच्छे खासे प्रदर्शन करता है और कुछ प्लेयर को ग्राउंड सूट नहीं करता है। ताकि वैसा प्लेयर को अपने टीम में लेंगे तो आपका टीम नुकसान हो सकता है, आपको बर्बाद हो सकता है, आपका एंट्री फीस डूब सकता है। देखिए बैट्समैन सेक्शन में सबसे पहले देखिए लाइनअप में नाम किससे शामिल है और यूनिक प्लेयर के रूप में कौन रहेगा। लाइनअप में नाम शामिल डेवी वार्नर की, जो दिल्ली कैपिटल की तरफ से ओपनर बैट्समैन है। उसके बाद देखिए जायसवाल है, जायसवाल का 31 का एवरेज है। पहले की मैच की तुलना किया जाए तो अच्छे खासे स्कोर करता था। फिलहाल अगले मैच में फ्लॉप हुआ है और सिलेक्शन परसेंट हाई हो गया है। एडमायर को अगले मैच में ट्राई किया है। इनका बैटिंग ऑर्डर की बात करें तो इन्हें पाँच नंबर में आएगा, खास प्रदर्शन नहीं कर रहा है, राजस्थान रॉयल्स की तरफ से है। ये दिल्ली का ओपनर है और जायसवाल ओपनर है, इसीलिए आज अपने टीम में ओपनर को लेना चाहिए या मिडिल ऑर्डर को, ये भी बताएंगे। और यहाँ पर बात कर लेते हैं पृथ्वी शॉ को। पृथ्वी शॉ जो है अच्छे खासे प्रदर्शन करेगा, अच्छे खासे प्रदर्शन करने का संभावना और रिकॉर्ड काफ़ी लाजवाब है। और इनके साथ साथ मैं आपको यूनिक प्लेयर के रूप में ट्राई करने वाला हूँ। यूनिक प्लेयर के साथ साथ और डर्म कार्ड प्लेयर के रूप में देखिए यहाँ पर बात कर लेते हैं। ये टी वेस्टर्न का रिकॉर्ड ठीक ठाक है, लेकिन अगले मैच में फ्लॉप्स हुआ है। रोमी परन जो कि दिल्ली की है, अगले मैच में खेलने का मौका मिला है, खास प्रदर्शन नहीं किया है, रिकॉर्ड की दृष्टि से काफ़ी लाजवाब प्रदर्शन करता है। और यह दोनों यूनिक है और रहेगा, यूनिक रहेगा, तो आप इन सब में से कोई खेलेगा तो अपने टीम में शामिल जरूर कीजिएगा। इसलिए ये दोनों को यूनिक प्लेयर रहेगा बैट्समैन सेक्शन में। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर देखिए और कोई नहीं खेलेगा। अब बात कर लेते हैं छः, यहाँ पर छः जो है बैट्समैन है, छः बैट्समैन में से आप लोग छः को तो अपने टीम में ट्राई नहीं कर पाओगे। छः में से दो या एक जिसे भी ट्राई करना है आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। क्यों करना है, किस रीजन से करना है, मैं डेमो के लिए टीम बना दूंगा और किसे ग्राउंड सूट करता है किसे नहीं ये भी बताऊंगा। चलिए आप बात कर लेते हैं ऑलराउंडर सेक्शन में। ऑलराउंडर सेक्शन में आने से पहले देखिए यहाँ पर कुछ ऑलराउंडर यूनिक ऑलराउंडर है जो मिक्सर मार्च, ये ओपनर है दिल्ली की, अच्छे खासे प्रदर्शन करेगा, इस टीम का अगेंस्ट ठीक ठाक उम्मीद लगा सकते हैं। उसके बाद देखिए अक्षर पटेल हर एक मैच में विकेट निकाल के जा रहा है और वासवानी का रिकॉर्ड अच्छे हैं लेकिन विकेट नहीं मिल रहा है। आर पेगना काफ़ी लाजवाब प्रदर्शन करता है बैटिंग और बॉलिंग दोनों से। बैटिंग और बॉलिंग दोनों से करने के बावजूद भी इनका पांच जो ऑलराउंडर है अच्छा है। अब ये पांच चार ऑलराउंडर जो है, चार ऑलराउंडर को में से आपको एक यूनिक ऑलराउंडर के रूप में रहेगा। एक यूनिक ऑलराउंडर के रूप में रहने के बाद देखिए अब बॉलर सेक्शन में बात कर लेते हैं सबसे पहले। और बॉलर सेक्शन में ट्रेंट बोल्ट, और ट्रेंट बोल्ट को अपने टीम में शामिल करना चाहिए या नहीं, युजवेंद्र चहल को आज विकेट मिलेगा या नहीं, और कुलदीप यादव को अपनी टीम में शामिल करना चाहिए या नहीं, और करना चाहिए क्यों करना चाहिए, क्या आवेश खान आज फिर फ्लॉप्स होगा ये भी बताएंगे। और यहाँ पर नटराजन को अपनी टीम में शामिल कीजिए कि नहीं, ईशान किशन जो है, ईशांत संदीप शर्मा जो है अच्छे खासे हैं लेकिन भी एक विकेट निकाले हैं, और ईशांत शर्मा एक विकेट निकाले हैं। एन नगर को अपने टीम में रखना चाहिए या नहीं, ये आठ जो है, आठ में से एक नंबर जो है चार बैकअप प्लेयर के रूप में रहेगा, कहला अमित का शायद खेल सकता है। अब यहाँ पर देखिए अभी फिलहाल के लिए लाइनअप में नाम शामिल है आठ प्लेयर को। आठ प्लेयर में से आप लोग जो है किसे लेना है, क्यों लेना है, किस रीजन से लेना है, ये भी बताएंगे। चलिए आपको ज़्यादा समय ना लेते हुए विकेट कीपर सेक्शन से बात कर लेते हैं। देखिए विकेट कीपर सेक्शन में यहाँ पर जॉस बटलर, भाई जॉस बटलर जो है आज के मैच में अच्छे खासे परफॉर्म कर सकता है और कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी का मेन भूमिका रहेगा। इनके अंदर टैलेंट है, खास करके जयपुर में इनका रिकॉर्ड की दृष्टि से काफ़ी लाजवाब है। अब यहाँ पर मैं इसे ले लिया हूँ अब यहाँ पर राजस्थान रॉयल्स से लेने के बाद देखिए संजू सैमसन का खास तो रिकॉर्ड नहीं है, लेकिन अच्छे खासे पॉइंट नहीं दे रहा है। अगले मैच में फ्लॉप हुआ, सिलेक्शन परसेंट रहा है। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं जॉस बटलर और संजू सैमसन में से किसे लेना है। दोनों संजू सैमसन एक मुकाबले में अच्छे खासे प्रदर्शन किया है तो सिलेक्शन परसेंट काफ़ी आया गया है। अब यहाँ पर दो है, दो में से तो आप दोनों को शामिल नहीं कर पाएंगे। अगर आप लोग दोनों को शामिल करना चाहते हैं तो आप लोग हेड टू हेड लीग या स्मॉल लीग थ्री मेंबर वाले लीग मेगा जीएल जीएल का रिक्सी टीम नहीं बनाते हैं तो इन दोनों के साथ जा सकते हैं। अगर आप लोग जीएल का रिक्सी टीम या मेगा जीएल का रिक्सी टीम बनाते हैं तो इन दोनों में से आप एक के साथ जा सकते हैं। मैं फिलहाल के लिए बटलर और संजू सैमसन दोनों के साथ जा रहा हूं। मैं जीएल का सेफ टीम बनाना चाहता हूं। अब यहां पर बात कर लेते हैं शाई होप दिल्ली की तरफ से ऋषभ पंत, इन दोनों में से किसे लेना है। इन दोनों में से मेरा जो है ऋषभ पंत को लेने का इच्छा है, मैं ऋषभ पंत को ले लिया हूं। अब यहाँ पर मैं तीन विकेट कीपर ले लिया हूँ और इन तीन विकेट कीपर में तो बैटिंग ऑर्डर के बारे में मैं बता देता हूं। ऋषभ पंत को अभी फिलहाल के लिए लाइनअप में चार नंबर में शामिल है और संजू सैमसन तीन नंबर में, बटलर दो नंबर एक नंबर में आएगा दो नंबर के साथ। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं वार्नर को। भाई वार्नर जो है इस टीम का अगेंस्ट इस ग्राउंड पर अच्छे खासे प्रदर्शन करता है, तीस पैंतीस रन मार के जाता है। खास प्रदर्शन नहीं किया है लेकिन टैलेंटी है, कभी भी लंबे स्कोर खेल सकता है। जायसवाल, ये चार पांच प्लेयर हो गया सेव, पांच प्लेयर सेव लेने के बाद देखिए अगर डर्म कार्ड यूनिक होगा तो आज आर बिनल को अपने टीम में जरूर शामिल कीजिएगा। अच्छे खासे बैट्समैन है, अच्छे खासे प्रदर्शन कर सकता है। मैं फिलहाल के लिए अभी इसे ड्रॉप कर रहा हूं। अब दो ऑलराउंडर, तीन विकेट कीपर, दो बैट्समैन लेने के बाद मैं आप लोग को इस ग्राउंड पर कुल कितने मुकाबले हुए हैं ये बता देते हैं। इस ग्राउंड पर मात्र एक मुकाबले रिसेंट के हुए हैं। एक मुकाबले में से जो बॉलिंग फर्स्ट किए हैं वो एक मुकाबले जीते हैं, यानी फर्स्ट इनिंग में जो बॉलिंग किए हैं वो एक मुकाबले की जीते हैं। और इस ग्राउंड पर उनसठ मुकाबले हुए हैं। उनसठ मुकाबले में से चौबीस मुकाबले जो है वो बैटिंग फर्स्ट करने वाले जीते हैं और चौंतीस मुकाबले जो है वो बैटिंग सेकंड करने वाले जीते हैं। कहीं ना कहीं इस ग्राउंड पर सेकंड इनिंग में बैटिंग करना अच्छे माना जाता है और जो टीम पहले बॉलिंग करेगा उनका जीतने का चांस हंड्रेड परसेंट रहता है और जो टीम पहले बैटिंग करेगा उनका जीतने का चांस पचहत्तर परसेंट रहेगा। इस बात को ध्यान रखकर अगर आप लोग टीम बनाते हैं तो आपको एंट्री फीस के साथ साथ दस परसेंट बीस परसेंट का गारंटी हर एक मैच में मैं ले सकता हूं। अगर आप लोग रिक्सी टीम नहीं बनाना चाहते हैं तो आपको सिर्फ एंट्री फीस की अपेक्षा कुछ नहीं मिलने वाला है। अगर आप लोग रिक्सी टीम बनाना चाहते हैं तो आपको दस से बीस परसेंट मिल सकता है प्रॉफिट।
यहाँ पर बात कर लेते हैं। अब यहाँ पर इम्पोर्टेंट जो है एप रेंगा को मैं अपनी टीम में मेरा प्लेयर रहेगा अच्छा खासा। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं आर एस वानी, अक्षर पटेल, इन सब में मिक्सर मास को मैं अभी ओपनर है, अच्छे खासे बैट्समैन है। ये चारों का चारों ऑलराउंडर को मैं अपने टीम में पिक कर रहा हूँ। अब बॉलर सेक्शन में बात कर लेता हूँ। बॉलर सेक्शन में देखिए ट्रेंट बोल्ट अच्छे खासा है। ट्रेंट बोल्ट अच्छे खासे रहने के बावजूद भी एक जो है मुझे अब यहाँ पर युजवेंद्र चहल या कुलदीप यादव में कुलदीप यादव में से मुझे किसे ले। देखिए कुलदीप यादव जो है युजवेंद्र चहल, ट्रेंट बोल्ट जो है राजस्थान रॉयल्स की बॉलर है और दिल्ली की तरफ से मैं कुलदीप यादव या आवेश खान को मैं ले सकता हूं। अगर आप लोग यूनिक लेना चाहते हैं तो आवेश खान को ट्राई कर सकते हैं, अच्छा खासा रहेगा। आवेश खान और ट्रेंट बोल्ट दोनों का रिकॉर्ड आईपीएल में ट्रेंट बोल्ट का रिकॉर्ड काफ़ी अच्छे हैं, इसलिए मैं अभी यहाँ पर इस तरह से दो बॉलर को ले लिए हैं। सात चार का कॉम्बिनेशन मुझे पाँच छः का कॉम्बिनेशन बनाना है, तो मुझे एक जो है अच्छे खासे बैट्समैन या बॉलर को मैं अपनी टीम में रहूँगा। वो दिल्ली की तरफ से एंड नज़र खेलेगा तो रख सकता हूँ, अन्यथा मेरा जो है कुलदीप यादव आज के मैच में रहेगा। मैं देखिए एक ट्रेंट बॉल और दूसरा कुलदीप यादव को लिए हैं, दो बॉलर लिए हैं। दो बॉलर लेने के बाद देखिए मैं चार ऑलराउंडर लिया हूँ। चार ऑलराउंडर लेने के बाद देखिए मैं दो विकेट कीपर दो बैट्समैन लिया हूँ। दो बैट्समैन लेने के बाद देखिए तीन जो है विकेट कीपर लिया हूँ। और मैं आपको लोग को सामने में नेक्स्ट करता हूँ। नेक्स्ट करने के बाद देखिए बात कर लेते हैं कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी। देखिए संजू सैमसन एक मैच में अच्छे खासे प्रदर्शन किया है और जिसके कारण कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी हाई हो गया है। अगर ये बैटिंग पिच है, विकेट नहीं गिरा तो संजू सैमसन को अगर बैटिंग करने का चांस नहीं मिला तो हो सकता है आज जो है आपका टीम नीचे कर जा सकता है। लेकिन मैं कैप्टनसी कुछ यूनिक दूंगा और दोनों मैं ओपनर को कैप्टन और वाइस कैप्टन देना चाहता हूं। ओपनर में मेरा कैप्टन और वाइस कैप्टन, सबसे पहले मैं बटलर को कैप्टन देता हूं, वाइस कैप्टन के रूम में देखिए यहाँ पर वार्नर को देता हूँ, आ, क्योंकि यहाँ पर अगर आप लोग हेड टू हेड लीग या स्मॉल लीग मेगा जीएल खेलने चाहते हैं, सेफ कैप्टन देना चाहते हैं, जायसवाल रहेगा, वाइस कैप्टन संजू सैमसन रहेगा। अगर थोड़ा और रिक्सी कैप्टन और वाइस कैप्टन देना चाहते हैं तो वाइस कैप्टन आर रहेगा, अच्छे खासे स्पिनर रहेगा, इसे दे सकते हैं, क्योंकि पिच बैटिंग पिच है, उसे कैप्टन और वाइस कैप्टन थोड़ा महंगा साबित हो सकता है। अगर यहाँ पर मैं कैप्टन यहाँ पर बटलर को कैप्टन दूंगा और वाइस कैप्टन वार्नर को दूंगा, क्योंकि दोनों टीम काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। दोनों टीम आपस में कुल मिलाकर 24 मुकाबले खेले गए हैं। 24 मुकाबले में से तेरह चौदह का सत्ताईस मुकाबले खेले हैं। सत्ताईस मुकाबले में से तेरह चौदह का कॉम्बिनेशन है। दोनों टीम काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। ग्राउंड की बात करें तो ग्राउंड पर कुल मिलाकर दोनों टीम आपस में तीन मुकाबले पांच मुकाबले खेले हैं, पांच में तीन दो का कॉम्बिनेशन है, काफ़ी अच्छे हैं। इसलिए दोनों टीम के तुलना में मैं दोनों ओपनर को आज कैप्टन और वाइस कैप्टन दिया हूं, क्योंकि पिच 100% बैटिंग पिच का फेवर में जा रहा है। मेरा टीम का परव्यू इस तरह से देखिए रहेगा। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आए। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। जय हिंद दोस्तों।